जम्मू कश्मीर और लदाक में रविवार को मोसम खराब रहा क्योंकि मोसम विभाग ने अगले 24 गंटों के दोरान आंशिक रूप से बादल चाहे रहने और हलकी बारिश की संभावना जताई है जबकि जम्मू डिविजन में तेज दूप खुली हुई है विभाग के एक अधिकारी ने का हम अगले 24 गंटों के दोरान जम्मू कश्मीर और लदाक में आंशिक रूप से बादल चाहे रहने और हलकी बारिश की उमीद कर रहे हैं शिर्नगर में रहिवार को मिनिमम टेंपरेचर 8.2 डिग्री सल्सियस पहलगाओं में 2.9 डिग्री और गुलमर्ग में 1.8 डिग्री सल्सियस दर्ज किया गया लडग के द्रास सहर में रात का मिनीमम टेंपरेचर जीरो से 4.3 डिगरी सेल्सिएस नीचे लेह में 1.1 डिगरी सेल्सियस और कारगिल में 0 से 1.5 डिगरी नीचे दर्ज किया गया जम्मु शहर में मिनिमम टेंपरेचर 20.4, कट्रा में 16.8, बतोत में 12.5, बनिहाल में 8.4 और बदर्वा में 8.9 दर्ज किया गया जुई की अपडेट, अपडेट रहे हमारे साथ, अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं, तो हमारे YouTube चनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें, अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं, तो हमारा Facebook पेज लाइक जरूर करें, प्रेटीजमेंट प्लीस कॉंटेक्ट 705-109-1811